दोस्तो मुह की बदबू को दूर करने के लिए अपनाये ये घरेलू नुस्खे दोस्तो आपने अगर हमारा चनल अभी तक सब्स्राइब नहीं कहा तो सब्स्राइब कर लिजी क्योंकि मैं हेल्ट से जूड़ी ऐसी इंफॉर्मेशन लाता रहता हूँ आज कल लोग अपने मुह की बदबू से बहुत परिसान है जिसके कारण लोगों के बीच कई बार सरमिंदगी उठानी पड़ती है अधिकतर मुह से बदबू आने का कारण मुह की सापसफाई न करना और गलत खान पान है आज बाजार में मुह की बदबू को दूर करने के लिए बहुत सारे माउठ वास उपलब्ध हैं लेकिन अपने घर में ही कुछ चीजों का इस्तमाल करके मुह से आने वाले बदबू को दूर कर सकते हैं तो आईए जानते हैं घरेलू नुस्खों के बारे में जिसमें पहला है दालचीनी, दालचीनी और सधी गुडों से भरपूर होता है, दालचीनी के खाने से मूँ की बैक्टिरिया खत्म हो जाती है, एक चम्मच दालचीनी के पाउडर और दो-तीन इलाइची मिला कर 10 मिनट तक उबालें, फिर इसे 4-5 बार कुला करें, इसे से कु खाएं, यह मूँ से दुर्गंद पैदा करने वाले बैक्टिरिया को नश्ट कर देता है, तीसरा है नीबू, बिटामिन C से भरपूर नीबू में बैक्टिरिया को बढ़ने से रोकने वाले गुड मुझूद होते हैं, गुनगुना पानी में एक चम्मच नीबू का रस मि कुल्ला करें, इससे मूँ की बदबू दूर होगी, अगर आपके दातों में सेंसेटिविटी की समस्या है तो इसका प्रयोग न करें, चौथा है अजमाईन, अजमाईन को रोज चबाने से मूँ की बदबू से राहत मिलती है, यह मूँ में दुर्गंद पैदा करने वाले बैक्टिरिया को रोकता है, आप चाहें तो इसके पाउडर को पानी में मिलागर कुला भी कर सकते हैं, जो आपके मूँ के दुर्गंद को कम कर देता है, पाच्वा है लॉंग, एंटी सेप्टिक गुडो से भरपूर लॉंग को रोजाना खाना खाने के बाद चबाने से सिरका मुँ की बदबू को ठीक करने के लिए बहुत लावकारी है, एक गिलास पानी में एक चमच सेव का सिरका मिला कर पिए, सेव के सिरका में पाये जाने वाले एसीड मुँ में बदबू पैदा करने वाले बैक्टिरिया को नश्ट कर देते हैं, इसके अलावा और भी इसको आपको ध्यान देना चाहिए, जिसमें दिन में दो बार अच्छे से ब्रस करें, ब्रस करने के बाद अपने जीव को साफ करें, अमबाकू और धूम्रपान से बचें, प्रतेक च्छ महिने पे दान्तों की जाच कराते रहें, मीठे का सेवन कम से कम करें, और श्टिक भोजन लें, खाना खाने के बाद अपने मुह को अच्छे से साफ करें, ताकि मुह में भोजन न रहें।